हेलो एवरीवन, मैं राज भंडारी आप सबका स्वागत करता हूं अपने चैनल electrical adda में। आज जो हम नेक्स्ट वीडियो लेकर आए हैं class 12th physics में, वो लेकर आए हम धारा सुग्राहिता, वोल्टेज सुग्राहिता, धारा सुग्राहिता वोल्टेज सुग्राहिता में संबंध। अब ये किससे रिलेटेड है, ये किससे संबंधित है ये आपका, तो ये जो हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था चल धारा मापी, जो हमने धारा मापी के बारे में पिछली वीडियो में पढ़ा था चल कुंडल धारा मापी, तो उससे रिलेटेड है। यानी जो आपका धारा मापी होता है, आपको पता है धारा मापी क्या करता है, परिपथ में, किसी भी परिपथ में, यानी कोई किसी भी परिपथ में आपकी करंट यानी धारा प्रभावित हो रही है या नहीं हो रही है उसको संसूचित करता है। ठीक है, यानी जैसे कोई तार है और आपको पता लगाना है कि उसमें करंट है या नहीं है, तो उसमें आप एक धारा मापी लगा दो। धारा मापी में एक सुई होती है, तो वो क्या करता है, जैसे अगर मान लो इस तार में अगर करंट है तो ये जो इसमें सुई होगी वो विक्षेप, उसमें विक्षेप उत्पन्न हो जाएगा। ठीक है, तो उससे हमें पता चल जाएगा कि इस तार में करंट है, अगर करंट नहीं होगा तो उसमें जो सुई होगी वो सीधी रहेगी आपकी। तो ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो ये जो धारा मापी है कितनी कम से कम करंट में आपका विक्षेप को प्रदर्शित कर सकता है, वही आपकी क्या होता है, सुग्राहिता होता है। ठीक है, तो कोई भी आपका जो क्या है galvonometer है यानी धारा मापी है, वो कम से कम यहां से कम से कम कितनी करंट या कम से कम कितनी वोल्टेज पे आपको क्या दिखा सकता है, विक्षेप दिखा सकता है, वही उसकी क्या होती है, सुग्राहिता होती है। तो अगर करंट कम से कम कितनी करंट को दिखा सकता है या कितनी कम से कम कितनी करंट पे वो विक्षेप प्रदर्शित कर सकता है, वो उसकी धारा सुग्राहिता हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पे धारा मापी की धारा सुग्राहिता कुंडली में प्रति एकांक धारा के लिए उत्पन्न विक्षेप से नापी जाती है। यानी प्रति एकांक धारा से कितना उसमें विक्षेप उत्पन्न हो रहा है, विक्षेप मतलब उसकी सुई जो होती है ना उसमें विक्षेप होता है, तो उसी से हमें पता लगता है कि उसके अंदर करंट है या नहीं है, तो कितना हो रहा है उसी से हम धारा सुग्राहिता को मापते हैं। तो इससे पहले हमने जो फॉर्मूला पढ़ा था, हमने यहाँ पे फॉर्मूला जो पढ़ा था, एक फॉर्मूला पढ़ा था थीटा इक्वल टू, ये पिछली वीडियो में हमने निकाला था, theta equal to NAB upon C into I। ठीक है, अगर आपको धारा सुग्राहिता निकालना है तो धारा सुग्राहिता के लिए क्या होता है, थीटा और आई को इसके नीचे ले जा दो। ठीक है, तो ये फॉर्मूला क्या होगा, NAB upon C। तो यही आपका क्या है, धारा सुग्राहिता है, थीटा अपॉन आई। तो किसके समानुपाती होता है, N A B और C। N क्या है यहाँ पे कि आपने जो धारा मापी बनाया उसमें फेरों की संख्या, ठीक है, जो तार लपेटी होती है ना उसकी फेरों की संख्या, जो आपका क्षेत्रफल होता है उसका, चुंबकीय क्षेत्र, और ये मरोड़ी दृढ़ता, ये सब मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया, तो उसके बराबर होता है। ठीक है, तो यहां से आपका धारा सुग्राहिता निकल जाएगा, थीटा अपॉन आई को ही क्या बोलते हैं हम, धारा सुग्राहिता। ठीक है, ऐसे आपको वोल्टेज सुग्राहिता भी पढ़ना है। तो वोल्टेज सुग्राहिता कैसे निकालेंगे हम? वोल्टेज सुग्राहिता को हम इसी से निकाल लेते हैं। ये आपको पता है वोल्टेज का फॉर्मूला क्या होता है, V equal to IR। तो आपका वोल्टेज सुग्राहिता जो होता है थीटा अपॉन we होता है। तो यही वाला करंट वाला फॉर्मूला लिख लेते हैं, theta upon I equal to NAB upon C। तो यहाँ पे आई, इन दोनों में आर की मल्टीप्लाई कर दो, इधर भी आर इधर भी आर। तो यहाँ पे थीटा आपको पता है I R I into R क्या होता है वी, और इसको ऐसे रहने देते हैं। तो ये आपका क्या हो गया, वोल्टेज सुग्राहिता निकल गया, theta upon V equal to NAB upon CR। ठीक है, तो ये आपका वोल्टेज सुग्राहिता हो गया। अब इन दोनों में क्या संबंध होता है आपका, तो इन दोनों में जो वोल्टेज, इन दोनों में जो संबंध होता है धारा सुग्राहिता वोल्टेज सुग्राहिता में हमें संबंध निकालना है। तो धारा सुग्राहिता क्या आपका थीटा अपॉन I, और वोल्टेज सुग्राहिता क्या आपका थीटा अपॉन we. तो पहले हम वोल्टेज सुग्राहिता को लिख लेते हैं, theta upon V equal to NAB upon CR। ठीक, तो ये थीटा अपॉन we को ऐसे रहने देते हैं। ठीक, और आपको पता है NAB upon C को हम क्या लिख सकते हैं, I, NAB upon C को क्या लिख सकते हैं हम, थीटा अपॉन I. तो यहाँ NAB upon C को हम क्या लिखते हैं, थीटा अपॉन I, और एक अपॉन में क्या आपका आर, तो उसको ऐसे लिख देते हैं। तो यहां से आपका क्या बन जाएगा, इसको लिखते हैं हम वोल्टेज सुग्राहिता, वो किसके बराबर हो जाएगा, धारा सुग्राहिता अपॉन प्रतिरोध। ये इन दोनों में संबंध आ गया आपका। ठीक है, तो इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब हम देखते हैं कि धारा मापी की जो सुग्राहिता को हम किस तरीके से बढ़ा सकते हैं, यानी जो आपका धारा सुग्राहिता थीटा अपॉन I को हम कैसे कैसे बढ़ा सकते हैं। ठीक है, वो हम इसमें देखते हैं। तो यहाँ पे जो आपका धारा सुग्राहिता होता है नहीं थीटा अपॉन I, एक तो समानुपाती होता है एन के, नंबर ऑफ फेरों की संख्या पे। ठीक है, एन क्या है यहाँ पे, फेरों की संख्या, तो इससे हम धारा सुग्राहिता बढ़ा सकते हैं। मगर हम फेरों की संख्या से धारा सुग्राहिता को नहीं बढ़ाते जनरली। क्यों? क्योंकि फेरों की संख्या बढ़ाने पे क्या हो जाता है, अगर आपने जितनी ज्यादा तार बढ़ा दी तो वहां पे क्या हो जाएगा, रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा, और रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा तो उससे सुग्राहिता आपकी क्या होगी, उसमें दिक्कत आ जाएगी। ठीक है, और दूसरा हमारा पास आता है थीटा अपॉन I. ये आपने अभी फॉर्मूला पढ़ा था ना, theta upon I equal to NAB upon C, तो वहीं से मैं निकाल रहा हूं। पहले तो ये एन के समानुपाती होते हैं फेरों की संख्या, दूसरा ये क्षेत्रफल के, ए के आपका क्षेत्रफल। ठीक है, तो अगर आपने मान लो galvonometer का क्षेत्रफल बढ़ा दिया तो उससे क्या होगा, जो वहां पे आपकी जो कुंडली होगी अगर आपने उसका क्षेत्रफल बढ़ा दिया तो उससे galvonometer बढ़ जाएगा, और galvonometer का साइज बढ़ गया तो वो भी आपका क्या है, दिक्कत है, तो ये भी आप नहीं बढ़ाते। तीसरा थीटा अपॉन I, तो ये आप करते हो, theta upon I directly proportional होता है, यानी समानुपाती होता है किसके, क्षेत्रफल, चुंबकीय क्षेत्र के, तो ये आप बढ़ा सकते हो।
ठीक है, चुंबकीय क्षेत्रों को आप इजीली बढ़ा सकते हो। तो इस वाले मेथड से हम क्या करते हैं, धारा की सुग्राहिता को ज्यादातर बढ़ाते हैं। और एक दूसरा क्या, ये जो धारा सुग्राहिता होता है ये किसके 1/c, यानी C के आपका मरोड़ी, तो इसको कम करके हम धारा सुग्राहिता को बढ़ा सकते हैं। अब मरोड़ी दृढ़ता को कैसे कम कर सकते हैं, तो मरोड़ी दृढ़ता को हम कम कर सकते हैं। इसके लिए हम क्या करते हैं, जो आपने यहाँ पे जो तार यूज करी थी ना, इससे पहले जो हम डायग्राम देखे तो वहां पे जो हमने ये तार यूज करी थी जिसमें हमने कॉइल को लटकाया था, ये फॉस्फर ब्रोंज की यूज की थी। किसकी? फॉस्फर ब्रोंज की। तो उसका क्या होता है, मरोड़ी दृढ़ता जो होता है वो कम होता है, इसलिए हमने यहाँ पे फॉस्फर ब्रोंज की जो तार यूज करी थी ताकि आपकी उससे क्या हो जाएगा, ये धारा मापी की सुग्राहिता को हम बढ़ा सकते हैं। ठीक है, ताकि वो ज्यादा से ज्यादा करंट को माप सके, क्योंकि मरोड़ी, इसका मरोड़ी दृढ़ता मतलब मरोड़, जो इस तार में मरोड़ की होती है, फॉस्फर ब्रोंज की जो ये तार होती है इसमें मरोड़ जो होती है आपकी वो कम होती है, तो इसलिए उसका मरोड़ी दृढ़ता क्या होता है, कम होता है। ठीक है, ये भी क्वेश्चन पूछता है कि जो आपका धारा मापी होता है उसमें फॉस्फर ब्रोंज की आप तार को क्यों यूज करते हैं, क्योंकि उसकी मरोड़ी दृढ़ता क्या होती है, कम होती है, इसलिए हम उसका उपयोग करते हैं। तो इतना आपको याद रखना है इसमें। तो I hope आपको ये धारा मापी के बारे में समझ में आया होगा। इससे पहले हमने उसके बारे में पढ़ा था, उसकी कार्यविधि, रचना और उसके अंदर जो जो चीज आती है, धारा सुग्राहिता क्या होता है, वोल्टेज सुग्राहिता क्या होता है, उन दोनों में क्या संबंध होता है और उनको कैसे बढ़ाया जा सकता है, वो मैंने इस वीडियो में आपको बताया है। तो धन्यवाद।